Hello dear students, once again welcome back to our channel GYAN LAB। आज के सेशन में हम बात करेंगे molecular basis of inheritance के आगे के पार्ट की। जी हाँ, तो आज हम बात करने वाले हैं डीएनए Replication की। डीएनए Replication समझने से पहले आपको डीएनए के दो इंपॉर्टेंट फंक्शन समझना बहुत ज़रूरी है। वो फंक्शन समझने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आपने अब तक हमारी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से सब्सक्राइब बटन पे क्लिक कर लो, फ्रेंड्स के साथ ये वीडियो शेयर कर दो, व्हाट्सएप स्टेटस पे ये वीडियो अपलोड कर दो, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये कंटेंट पहुंच सके और हमारी मदद हो सके। और आपके फ्रेंड्स को भी हेल्प की ज़रूरत है, क्योंकि आप जानते हैं कि बोर्ड्स के एग्जाम की डेट आ चुकी है, 23 अप्रैल से आपके बोर्ड एग्जाम स्टार्ट होने वाले हैं। हम ट्राई करेंगे कि जल्दी से जल्दी ज़्यादा से ज़्यादा कंटेंट रिकॉर्ड करके आपके लिए अवेलेबल करके दे सके। ओके, तो आज का सेशन स्टार्ट करते हैं। अभी आज के सेशन में हमको इंट्रोडक्शन क्या दिया गया है, डीएनए Replication के बारे में हम बात करने वाले हैं। Replication इस वर्ड का मतलब क्या होता है? Replication means copy. Replication का मतलब क्या होता है कि किसी भी चीज़ की कॉपी बनाना। समझो आपका एक सेल है, इस सेल के अंदर न्यूक्लियस है और न्यूक्लियस के अंदर डीएनए होता है। जब सेल डिवीजन होता है तो सेल डिवीजन के टाइम पे क्या होता है, आपके जो दो डॉटर सेल्स बनते हैं, आपके जो दो डॉटर सेल्स बनते हैं, दोनों में equal amount of DNA distribute होता है। दोनों में क्या होता है, equal amount of DNA distribute होता है। तो ये एक डीएनए दो अलग-अलग सेल्स में कैसे डिस्ट्रीब्यूट हुआ, तो उस प्रोसेस को हम बोलते हैं डीएनए Replication। उस प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं, डीएनए Replication। मतलब किसी एक मॉलिक्यूल की एग्जैक्ट कॉपी बनाना, उसको बोलते हैं replica. Replica means exact copy. Okay, तो चलिए देखते हैं थ्योरी में हमको क्या बताया गया है डीएनए Replication की। Okay, the DNA molecule regulates and controls all the activities of the cell. क्या बोला गया है हमको यहाँ पर कि जो डीएनए मॉलिक्यूल होता है वो हमारे सेल की सारी एक्टिविटी को रेगुलेट भी करता है और कंट्रोल भी करता है। रेगुलेट करना मतलब ऑन ऑफ ऑन ऑफ करना, और कंट्रोलिंग मतलब जब जिस चीज़ की ज़रूरत है वो प्रोसेस स्टार्ट करना, जब जिस चीज़ की ज़रूरत नहीं है वो प्रोसेस स्टॉप करना। सो, सारे फंक्शंस, सेल की सारी एक्टिविटीज, सारे फंक्शंस किस चीज़ पर डिपेंड करते हैं, डीएनए के ऊपर। Because of its unique structure it is able to control the synthesis of other molecules of the cell. तो हमको यहाँ पर क्या बोला गया है, देखो आपने 11th standard में पढ़ा था बायोमोलिक्यूल्स, बायोमोलिक्यूल्स करके आपने एक चैप्टर पढ़ा था, चैप्टर नंबर 6, उसमें आपने चार मॉलिक्यूल्स के बारे में पढ़ा था, carbohydrate, lipids, proteins and nucleic acids. तो चारों मॉलिक्यूल्स में से जो सबसे कॉम्प्लिकेटेड स्ट्रक्चर था वो था डीएनए का। डीएनए का स्ट्रक्चर इतना यूनिक है, उसमें इतने यूनिक मॉलिक्यूल्स यूज होते हैं कि जिसके वजह से उसको जो यूनिकनेस कैरेक्टरिस्टिक मिलती है उसके वजह से वो हमारे सेल का मास्टर पार्ट बन जाता है। मतलब बिना डीएनए के कोई सेल आगे काम कर ही नहीं सकता।
So because of its unique structure, it is able to control the synthesis of other molecules of the cell. मतलब अगर किसी सेल में डीएनए है तो उसमें प्रोटीन बनेगा, उसमें आगे का फंक्शनिंग होगा, मेम्ब्रेन्स बनेंगी, सेल डिवीजन होगा। तो सेल सेल की जो एक्टिविटीज हैं, सेल में जो बाकी के मॉलिक्यूल्स के सिंथेसिस हैं, वो बाकी के सिंथेसिस, सिंथेसिस ऑफ मॉलिक्यूल्स किसके ऊपर डिपेंड करते हैं? डीएनए के ऊपर। क्योंकि हम क्या बोलते हैं that DNA carries genetic information. कौन सा प्रोटीन बनाना है, कौन सा सेल ऑर्गेनल बनाना है, कब सेल डिवाइड होगा, कब सेल मैच्योर होगा, ये सारा का सारा कोडिंग किसके पास स्टोर होता है? डीएनए के पास स्टोर होता है। तो डीएनए के पास जो ये यूनिक प्रॉपर्टी है, इस प्रॉपर्टी के वजह से, इस स्ट्रक्चर के वजह से डीएनए हमारे सेल की सारी एक्टिविटीज डिसाइड करता है। Okay, at the same time when the cell reproduces, the DNA also should duplicate itself and to distribute equally to the daughter cells. तो क्या बोला गया है हमको यहाँ पर कि जब सेल डिवीजन होगा तो सेल डिवीजन होने से पहले हमको, आपने पढ़ा था ना सेल डिवीजन 11th स्टैंडर्ड में, पहले जी वन फेज होता है, फिर एस फेज होता है, फिर जी टू फेज होता है, फिर एम फेज होता है। जी वन फेज में सेल मैचुरेशन होता है, एस फेज में डीएनए अपने आप को रेप्लिकेट करने की तैयारी करता है, मतलब डीएनए अपने आप को डुप्लीकेट कर लेता है। डीएनए Replication एस फेज में होता है। देखो आपने जो सेल साइकिल पढ़ा था 11th स्टैंडर्ड में, ऐसा कुछ सेल साइकिल आपको बताया गया था। This is G one phase, फिर इसके बाद आता है आपका एस फेज, फिर इसके बाद आता है आपका जी टू फेज, और जी टू फेज के बाद आपका आता है एम फेज। ठीक है, ये कौन सा फेज है, इसको ठीक से लिख देती हूँ, एम फेज। एम फेज मतलब कि माइटोसिस। तो जी वन से लेकर जी टू फेज तक का जो पीरियड है, इस फेज को हम बोलते हैं इंटरफेज। इस फेज को हम क्या बोलते हैं? इंटरफेज। इस फेज के टाइम पे डिसाइड हो जाता है कि आपका सेल आगे रिप्रोड्यूस करने के लायक है कि नहीं है। तो इस ती, इन तीन फेजेस में से जो डीएनए डुप्लीकेशन का फेज है वो एस फेज के टाइम पे होता है। जब भी कोई सेल डिवाइड होने वाला होगा तो उसको अपना न्यूक्लियर मटेरियल डिवाइड करना पड़ेगा, और न्यूक्लियर मटेरियल डिवाइड करने के लिए अलग-अलग एंजाइम्स, अलग-अलग मॉलिक्यूल्स की जरूरत पड़ती है, और वो मॉलिक्यूल्स का सिंथेसिस और डीएनए Replication का प्रोसेस कहाँ पर कंप्लीट किया जाता है? सेल साइकिल के एस फेज में। ओके, तो देखो आगे क्या बताया गया है, as at the same time when the cell reproduces, मतलब जब आपका सेल रिप्रोडक्शन करता है, जब सेल डिवीजन होता है, DNA also should duplicate itself. तो उसी टाइम पे डीएनए को भी अपनी कॉपीज बनानी पड़ती है, नहीं तो क्या हो जाएगा, सिर्फ एक सेल में डीएनए आएगा और एक सेल में डीएनए आएगा ही नहीं, तो ये सेल तो यूजलेस हो जाएगा। समझ में आ रही है बात? अगर हमको सारे सेल्स यूजफुल बनाने हैं, यूजफुल चाहिए, तो इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट कि जो पेरेंट सेल है वो अपना डीएनए इक्वली डिस्ट्रीब्यूट करे, और अपना डीएनए इक्वली डिस्ट्रीब्यूट करने के लिए उसको खुद के डीएनए का एक एग्जैक्ट कॉपी बनाना पड़ेगा, और उसी प्रोसेस को हम बोलते हैं Replication. आगे देखो क्या बताया गया है, As a carrier of genetic information, देखो हम डीएनए को क्या बोलते हैं, carrier of genetic information. So as a carrier of genetic information DNA has to perform two important functions. हमारा जो डीएनए है वो जेनेटिक इंफॉर्मेशन कैरी करता है और इसीलिए डीएनए को दो बहुत ही इंपॉर्टेंट फंक्शंस दिए गए हैं। सबसे पहला रोल है उसका हेट्रोकैटालिटिक फंक्शन के रूप में और दूसरा रोल है उसका ऑटोकैटालिटिक फंक्शन के रूप में। तो चलिए देखते हैं what is heterolytic heterocatalytic function and what is autocatalytic functions. पहले पढ़ते हैं हेट्रोकैटालिटिक फंक्शंस के बारे में। व्हेन डीएनए, देखो हेट्रो मतलब क्या होता है, डिफरेंट, और कैटालिटिक मतलब क्या होता है, with the help of enzymes. Hetero मतलब डिफरेंट और कैटालिटिक मतलब एंजाइम्स की मदद से। तो जब अलग अलग एंजाइम्स की मदद से हम अलग अलग मॉलिक्यूल्स बनाएंगे, देखो हेट्रो मतलब क्या बोला मैंने, इधर ध्यान से देखो, मैं लिखती हूँ तो आपको समझ में आएगा। हाँ सी, हमने हेट्रोकैटालिटिक बोला, फर्स्ट फंक्शन क्या है हमारा, हेट्रोकैटालिटिक। ओके, तो हेट्रो मतलब क्या होता है, डिफरेंट मॉलिक्यूल्स, और कैटालिटिक मतलब क्या होता है, with the help of catalyst. और बायोलॉजी में कैटलिस्ट को क्या बोलते हैं हम, एंजाइम्स। तो अलग अलग मॉलिक्यूल्स कौन से होते हैं हमारे सेल के अंदर, शुगर मतलब carbohydrates, proteins, lipids, Golgi complex, ऐसे अलग अलग organelles, energy, ATP, etcetera etcetera etcetera. तो ऐसे डिफरेंट डिफरेंट मॉलिक्यूल्स बनाने के लिए भी इंफॉर्मेशन कहाँ से ली जाती है, डीएनए से। अलग अलग मॉलिक्यूल्स अगर सेल के अंदर हमको बनाने हैं तो उसकी इंफॉर्मेशन भी कहाँ से आती है, डीएनए से। और ये मॉलिक्यूल्स बनाने के लिए हमको एंजाइम्स की मदद लगती है। तो हेट्रोकैटालिटिक का फंक्शन क्या होता है, when DNA directs, directs means decides, when DNA decides the synthesis of chemical molecules other than itself, मतलब डीएनए अपने आप को छोड़कर जब दूसरे मॉलिक्यूल्स बनाने में हेल्प करता है, then such functions of DNA are called heterocatalytic functions. क्योंकि मैंने आपको पहले ही बोला हेट्रो मतलब क्या, डिफरेंट मॉलिक्यूल्स, खुद का डुप्लीकेशन नहीं करेगा डीएनए, दूसरे मॉलिक्यूल्स का सिंथेसिस करेगा। तो जब हमारा डीएनए दूसरे मॉलिक्यूल्स का सिंथेसिस करता है तो उसको हम बोलते हैं heterocatalytic function of DNA. For example, आपको यहाँ पर एग्जाम्पल बताए गए हैं और ये एग्जाम्पल्स हम डिटेल में स्टडी करने वाले हैं इस चैप्टर में। तो पहला एग्जाम्पल क्या है, सिंथेसिस ऑफ आरएनए, मतलब जब डीएनए की मदद से ट्रांसक्रिप्शन बनता है, ट्रांसक्रिप्शन प्रोसेस होता है। ट्रांसक्रिप्शन प्रोसेस मतलब क्या होता है, आपके पास ऐसा डबल स्ट्रैंडेड डीएनए, कितना गंदा डीएनए बन गया है मुझसे, सॉरी। हाँ देखो, आपके पास ऐसा कोई डबल स्ट्रैंडेड डीएनए है और इस डीएनए में से आपने एमआरएनए बनाया, ऐसा कट किया और ये एमआरएनए बना। अब इस एमआरएनए में से हम प्रोटीन बनाएंगे। तो इस प्रोसेस को हम बोलते हैं ट्रांसक्रिप्शन। डीएनए में से एमआरएनए बनाना, इस प्रोसेस को हम बोलते हैं ट्रांसक्रिप्शन। और एमआरएनए में से प्रोटीन बनाना, इस प्रोसेस को हम बोलते हैं ट्रांसलेशन। लेकिन ये दोनों ही प्रोसेस करने के लिए सारी इंफॉर्मेशन किसके पास होती है? डीएनए के पास होती है। और डीएनए क्या कर रहा है? अपना मॉलिक्यूल नहीं बना रहा है, मतलब डीएनए खुद का कॉपी नहीं कर रहा है, वो दूसरे मॉलिक्यूल्स का प्रोडक्शन कर रहा है। तो ऐसे फंक्शन को हम बोलते हैं heterocatalytic function. And the examples of heterocatalytic function are synthesis of RNA, मतलब synthesis of mRNA and synthesis of protein. So transcription and translation are two major topics of this chapter. हम वो भी पढ़ेंगे। देखो इस पूरे चैप्टर में एग्जाम में क्या चीजें आने के चांसेस हैं। आपको डीएनए Replication के ऊपर क्वेश्चन आ सकता है, आपको ट्रांसक्रिप्शन के ऊपर क्वेश्चन आ सकता है, आपको ट्रांसलेशन के ऊपर क्वेश्चन आ सकता है, आपको लैक ओपेरॉन के ऊपर क्वेश्चन आ सकता है। ऐसे चार से पांच बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं जिनके ऊपर आपको क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, या आपको हेटेरोक्रोमैटिन और यूक्रोमैटिन के बीच का डिफरेंस बिटवीन पूछा जा सकता है। तो हम पहला स्टेप पढ़ रहे हैं, हम डीएनए Replication पढ़ रहे हैं। डीएनए Replication समझ जाएगा तो ट्रांसक्रिप्शन करेंगे, ट्रांसलेशन करेंगे और लैक ओपेरॉन पढ़ेंगे। तो हमने अभी तक क्या बोला कि डीएनए का इंपॉर्टेंट रोल क्या होता है, या तो वो खुद का Replication करेगा मतलब ऑटोकैटालिटिक फंक्शन करेगा, या तो वो दूसरे मॉलिक्यूल्स को बनाएगा यानी हेटेरोकैटालिटिक फंक्शन करेगा। तो हेटेरोकैटालिटिक फंक्शन आपको समझ गया। अब देखो आप ऑटोकैटालिटिक फंक्शंस में क्या बताया है। ऑटोकैटालिटिक फंक्शंस मतलब कि वो खुद का डुप्लीकेट कॉपी बनाता है, सेल्फ Replication करता है। सी पर अकेले नहीं करेगा, अलग-अलग एंजाइम्स की मदद से करेगा। देखो यहाँ पर कैटालिटिक वर्ड का मतलब क्या है कि डीएनए जो भी काम करेगा वो कैटलिस्ट की मदद से ही करेगा, और Biology में कैटलिस्ट वर्ड का मतलब होता है enzymes. Okay, so autocatalytic functions में क्या बताया गया है, when DNA directs the synthesis of DNA itself, मतलब जब डीएनए खुद की कॉपी बनाएगा, जब डीएनए Replication करेगा, then such function of DNA is called autocatalytic function. For example, replication. जब डीएनए अपनी ही डॉटर कॉपी बना रहा है तो उस प्रोसेस को हम बोलते हैं DNA replication. The process by which DNA duplicates itself is called replication. मतलब जब आप डीएनए अपनी खुद की कॉपी बनाता है। अब आप भी सोच रहे होगे कि ये जेरोक्स मशीन में डाला जाता है क्या डीएनए को, कि फोटोकॉपी मशीन में आपने एक सेल डाला तो आपको दो सेल बन के मिले। ऐसा कुछ नहीं होता है। कैसे डीएनए अपनी कॉपी बनाता है, कैसे डीएनए Replication होता है, उसके बारे में हम डिटेल लेक्चर आज की वीडियो में देखेंगे। So the process by which DNA duplicates itself is called DNA replication.
Through replication it forms two copies that are identical to it. तो हमको क्या बोला गया है, समझो ऐसा कोई एक डीएनए है, इस एक डीएनए से आपको दो ऐसे मॉलिक्यूल्स मिलेंगे जो पेरेंट डीएनए के जैसा ही रहेगा। मतलब जैसा पेरेंट डीएनए था वैसे ही आपके डॉटर डीएनए रहेंगे, सेम कॉपी, और वो डॉटर डीएनए भी हम पेरेंट डीएनए की मदद से ही बनाएंगे। कंफ्यूज हो गए? अच्छी बात है, confusion is the first step towards solution. तो चलो, आपको इंट्रोडक्शन समझ में आया है। तो हमने क्या देखा इंट्रोडक्शन में कि सेल डिवीजन कब होता है, सेल साइकिल के इंटरफेज में होता है। सेल डिवीजन के लिए क्या इंपॉर्टेंट है, डीएनए Replication इंपॉर्टेंट है। डीएनए के दो फंक्शंस होते हैं, एक हेट्रोकैटालिटिक फंक्शंस और एक ऑटोकैटालिटिक फंक्शन। हेट्रोकैटालिटिक फंक्शन यानी कि डीएनए अपने अलावा दूसरे मॉलिक्यूल्स का प्रोडक्शन करेगा, और ऑटोकैटालिटिक फंक्शन मतलब डीएनए खुद का Replication करेगा। ठीक है, तो आगे बढ़े और तो अब देखिए आगे क्या बताया गया है हमें थ्योरी में। हम थ्योरी फटाफट देख लेते हैं, इसका जब डायग्रामेटिक प्रेजेंटेशन करेंगे तब आपको ज़्यादा अच्छा समझ में आएगा। तो अब आगे क्या बताया गया है हमको, डीएनए Replication मतलब क्या होता है, जब कोई एक डीएनए अपना कॉपी बनाता है और आपको दो डॉटर डीएनए मॉलिक्यूल्स मिलते हैं। सो इन यूकैरियोटिक ऑर्गेनिजम्स, हम स्पेसिफिकली यूकैरियोटिक ऑर्गेनिजम्स की बात इसलिए कर रहे हैं क्योंकि यूकैरियोटिक ऑर्गेनिजम्स का डीएनए डेवलप्ड होता है, प्रोकैरियोटिक ऑर्गेनिजम्स का डीएनए डेवलप्ड नहीं होता है, छोटा डीएनए होता है, तो उनके अंदर ज़्यादा कॉम्प्लिकेशंस नहीं होते हैं। यूकैरियोटिक डीएनए Replication में बहुत कॉम्प्लिकेशन होता है, इसीलिए हम यूकैरियोटिक डीएनए Replication पढ़ रहे हैं। So in eukaryotic organisms, replication of DNA takes place only once in the cell cycle. मैंने आपको अभी बताया कि यूकैरियोटिक सेल जो होता है उसका जो सेल साइकिल होता है G one phase, S phase, G two phase, M phase. तो यूकैरियोटिक सेल में डीएनए Replication कौन से फेज में होता है, एस फेज में। Okay, it is also known as synthesis phase. So it occurs in the S phase of interphase in the cell cycle. तो इंटरफेज में तीन फेजेस हैं, G one phase, S phase, G two phase. उसमें से जो एस फेज है, स्पेसिफिकली एस फेज में आपका डीएनए Replication होता है। अब आगे देखो क्या बताया गया है, DNA replicates through semi conservative mode of replication. हम आगे तीन अलग-अलग डिफरेंट मोड्स ऑफ Replication पढ़ने वाले हैं, एक सेमी कंजर्वेटिव, एक कंजर्वेटिव और एक डिस्पर्सिव। क्या होता है, कैसे होता है, उसके बारे में बाद में पढ़ेंगे, पहले डीएनए Replication कैसे होता है वो पढ़ लेते हैं। ठीक है, तो DNA replicates through semi conservative mode of replication. चलो बता ही देती हूँ। समझो आपके पास ऐसा कोई डबल स्ट्रैंडेड डीएनए मॉलिक्यूल है, ओके, और ये डीएनए मॉलिक्यूल, ये डबल स्ट्रैंडेड डीएनए मॉलिक्यूल को मैंने बीच में से ब्रेक कर दिया, तो आपको ऐसे दो सिंगल पेरेंट स्ट्रैंड्स मिलते हैं। अब इन दो सिंगल पेरेंट स्ट्रैंड्स को यूज करके आपका डीएनए यहाँ पर न्यू कॉपीज बनाता है।
तो ये डीएनए अलग वन और ये डीएनए अलग टू, ऐसे आपको दो डॉटर डीएनए मॉलिक्यूल्स मिलते हैं। तो इन दो डॉटर डीएनए में आपको क्या देखने को मिल रहा है, एक न्यू स्ट्रैंड है और एक ओल्ड स्ट्रैंड है। यहाँ पर भी एक न्यू स्ट्रैंड है, एक ओल्ड स्ट्रैंड है। तो इसको हम बोलते हैं सेमी कंजर्वेटिव Replication. इसको हम क्या बोलते हैं, semi conservative replication. Semi conservative मतलब क्या होता है, सेमी मतलब हाफ, सेमी मतलब क्या होता है, हाफ। तो जो पेरेंट्स का डीएनए था उसका एक स्ट्रैंड डॉटर के डीएनए में है और एक स्ट्रैंड न्यू बनाया गया है, मतलब हाफ डीएनए पेरेंट्स का है, हाफ डीएनए सेल का खुद का है। तो इस प्रोसेस को हम बोलते हैं सेमी कंजर्वेटिव DNA Replication. इसके बारे में डिटेल में मीसलसन एंड स्टाल ने हमको एक्सपेरिमेंट करके बताया है using two different isotopes of nitrogen. हम उसके बारे में पढ़ेंगे, फिलहाल हमारा फोकस है डीएनए Replication, ठीक है। तो चलो देखो आगे क्या बताया गया है डीएनए Replication में। थ्योरी में देखो क्या बोला है, DNA sorry DNA replicates through semi conservative mode of replication. The model for semi conservative replication was proposed by, मतलब semi conservative mode of replication का पूरा प्रॉपर एक्सपेरिमेंटेशन हमको कौन से दो साइंटिस्ट ने दिया था, Watson and Crick, on the basis of anti parallel and complementary nature of DNA strands. देखो मैं अभी आपको डीएनए का स्ट्रक्चर बताने वाली हूँ, ध्यान से देखना। डीएनए के स्ट्रक्चर से आपको समझ में आएगा कि डीएनए को एंटी पैरेलल क्यों बोला जाता है और कॉम्प्लीमेंट्री का मतलब क्या होता है। इलेवेंथ स्टैंडर्ड में ये बहुत डिटेल में दिया गया है सिक्स्थ चैप्टर में, बट मैं फिर से आज बता रही हूँ ताकि आपका एंट्रेंस पॉइंट ऑफ व्यू से बेस क्लियर हो जाए। So semi conservative mode of replication का हमको जो आइडिया है वो किसने दिया था, वॉटसन एंड क्रिक ने। और उन्होंने कौन से दो प्रिंसिपल टॉपिक्स यूज किए थे, एंटी पैरेलल नेचर यूज किया था उन्होंने डीएनए का और complementary pairing. The process of semi conservative replication is as below. तो सेमी कंजर्वेटिव Replication का प्रोसेस स्टार्ट करने से पहले सबसे पहले हम देखेंगे डीएनए का स्ट्रक्चर। सबसे पहले हम क्या देखेंगे, डीएनए का स्ट्रक्चर। ये वीडियो थोड़ी सी लंबी होने वाली है तो अपने पास चॉकलेट, पानी, बुक, पेंसिल सब लेकर बैठो, आराम से फुर्सत में फ़ोन चार्ज करके बैठो। थोड़ा सा लंबा होगा ये वीडियो, लेकिन I promise आपको ये वीडियो देखने में बहुत मज़ा आएगा और एक बार अगर ये वीडियो समझ गई तो बहुत खुश हो जाओगे आप। सबसे पहले हम बनाते हैं डीएनए का स्ट्रक्चर। डीएनए का स्ट्रक्चर कैसे बनता है? DNA is nothing but long chain of nucleotides. DNA कैसे बनता है? बहुत सारे न्यूक्लियोटाइड से मिलकर बनता है। What are nucleotides? What are nucleotides? Nucleotides are phosphoric acid, चलो ऐसे लिख देती हूँ, phosphate group plus pentose sugar मतलब ribose sugar plus nitrogen base, ठीक है। अब नाइट्रोजन बेस आपको पांच टाइप्स के नाइट्रोजन बेस बताए गए हैं, इलेवेंथ स्टैंडर्ड में बताया था। देखो नाइट्रोजन बेस दो डिफरेंट टाइप्स के होते हैं, दो अलग अलग कैटेगरीज के नाइट्रोजन बेस होते हैं। एक उनमें से होता है प्यूरिन्स और एक होता है पिरिमिडीन्स। प्यूरिन्स में कौन से दो नाइट्रोजन बेसेस आते हैं? एडिनाइन जिसका शॉर्ट फॉर्म है ए, और ग्वानाइन जिसका अब्रिविएशन है जी। और पिरिमिडीन्स में कौन से दो आ, कौन से तीन नाइट्रोजनस बेसेस आते हैं? देखो टोटल पांच नाइट्रोजन बेसेस है, तो पिरिमिडीन्स में कौन से पिरिमिडीन्स, हाँ इधर स्पेलिंग मिस्टेक थी, कौन से तीन नाइट्रोजनस बेसेस आते हैं? साइटोसिन, जिनको याद है वो मेरे साथ बोलो वीडियो देखते देखते, थाइमीन, इधर नंबर थ्री, इधर नंबर फोर और इधर नंबर फाइव, यूरासिल। ये जो यूरासिल और थाइमीन है ये दोनों इंटरचेंजेबल है, मतलब अगर थाइमीन नहीं रहा तो हम यूरासिल यूज़ कर सकते हैं, अगर यूरासिल नहीं रहा तो हम थाइमीन यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो देखो आपका जो डीएनए है, डीएनए किससे बनता है? न्यूक्लियोटाइड से बनता है। न्यूक्लियोटाइड्स मतलब क्या? Phosphate group plus pentose sugar plus nitrogenous base. Nitrogenous base पांच टाइप्स के हैं, उनमें से दो मेजर कैटेगरी है प्यूरिन्स एंड पिरिमिडीन्स। प्यूरिन्स में दो नाइट्रोजनस बेसेस आते हैं, एडिनिन और ग्वानिन, और पिरिमिडीन्स में तीन नाइट्रोजनस बेसेस आते हैं, cytosine, thymine and uracil. Purines और पिरिमिडीन्स के बीच में क्या डिफरेंस है? Purines are double ring compound. Purines कैसे कंपाउंड हैं? Purines are double ring compound and pyrimidines are single ring compound. Pyrimidines कैसे कंपाउंड हैं? सिंगल रिंग कंपाउंड है, मतलब ये नाइट्रोजनस रिंग्स हैं, मतलब ये जो स्ट्रक्चर है ना इनका, ये नाइट्रोजन मॉलिक्यूल्स है। नाइट्रोजन बेस बोला है मतलब इनका मेजर मॉलिक्यूल नाइट्रोजन है, लेकिन ये रिंग स्ट्रक्चर में प्रेजेंट होते हैं। तो आपके जो नाइट्रोजनस बेसेस होते हैं, प्यूरिन्स जो होते हैं ये डबल रिंग स्ट्रक्चर होते हैं, मतलब इनका कुछ इस तरीके से स्ट्रक्चर होता है, ऐसा एक ओपन एंड होता है, और पिरिमिडीन्स का ऐसा कुछ स्ट्रक्चर होता है ऐसा। तो ये सिंगल रिंग स्ट्रक्चर है, ये डबल रिंग स्ट्रक्चर है, ओके। अब एक चीज ध्यान से सुनो क्या बोलने जा रही हूं मैं। चलो पहले dna structure देखते हैं, फिर मैं आपको वो पॉइंट बताऊंगी, ओके। हाँ एक हिंट बता रही हूं मैं, याद कैसे रखना है कि प्यूरिन्स में कौन से नाइट्रोजन बेस आते हैं और पिरिमिडीन्स में कौन से नाइट्रोजन बेस आते हैं। मैंने अपने बच्चों को एक हिंट बताया था, कौन सा hint? All gods are pure. अगर आप ये लाइन याद रखोगे, ऑल गॉड्स आर प्योर, तो इसका फर्स्ट लेटर ए, गॉड्स का फर्स्ट लेटर जी, मतलब एडिनाइन एंड ग्वानाइन, They are pure, pure मतलब प्यूरिन। तो अगर एडिनाइन और ग्वानाइन याद है तो बाकी के तीन नाइट्रोजनस बेस अपने आप याद रहेंगे। अब हम देखते हैं डीएनए का स्ट्रक्चर। डीएनए का स्ट्रक्चर क्या बोला हमने, it is a chain of nucleotide. तो देखो आपका न्यूक्लियोटाइड, ये जो तीन मॉलिक्यूल्स है ये कैसे होते हैं, ऐसा एक शुगर रहेगा, पेंटोज शुगर मतलब पांच कार्बन वाली शुगर, ये first carbon, second carbon, third carbon, fourth carbon, और यहाँ पर आपका रहेगा फिफ्थ कार्बन। ठीक है, मैं पेंटोज शुगर की बात कर रही हूँ। इस साइड अंदर की तरफ रहेंगे आपके नाइट्रोजन बेस, कोई भी नाइट्रोजन बेस समझो, इमेजिन करो यहाँ पर ए प्रेजेंट है, दूसरे मार्कर से लिखती हूँ, इमेजिन करो यहाँ पर ए प्रेजेंट है, ठीक है, एडिनाइन प्रेजेंट है, और ये फिफ्थ कार्बन से अटैच्ड होता है आपका फॉस्फोरिक ग्रुप। क्या अटैच्ड होता है आपका यहाँ पर? फॉस्फोरिक ग्रुप, ये ओ और ये पी, यहाँ पे माइनस चार्ज होता है, ठीक है। तो ये हो गया आपका एक न्यूक्लियोटाइड का स्ट्रक्चर। ये, ये मैं जब मैं ट्वेल्थ में थी, 2012 में जब मैंने ट्वेल्थ का बोर्ड्स दिया था, तब मुझे पूछा गया था कि draw the structure of nucleotide, और मुझे नहीं आया था ऑनेस्टली स्पीकिंग। तो आपके न्यूक्लियोटाइड के स्ट्रक्चर में क्या होता है, एक पेंटोस रिंग की शुगर होती है, यहाँ पर ओ रहेगा, ओके, पांच कार्बन वाली रिंग होती है शुगर की, एक नाइट्रोजन बेस होता है, adenine, guanine, cytosine, thymine, uracil, पांचों में से कोई भी एक नाइट्रोजन बेस, और एक फॉस्फोरिक एसिड का कंपाउंड होता है, मतलब फॉस्फेट ग्रुप होता है। तो अब ध्यान क्या देना है कि न्यूक्लियो डीएनए बनता कैसे है। समझो ये एक न्यूक्लियोटाइड मॉलिक्यूल है, अब दूसरा न्यूक्लियोटाइड मॉलिक्यूल इसके नीचे आके अटैच होगा, लेकिन जो दूसरा न्यूक्लियोटाइड मॉलिक्यूल होगा वो कहाँ पर अटैच होगा, इस रिंग के थर्ड कार्बन पे। जो सेकेंड न्यूक्लियोटाइड मॉलिक्यूल होगा वो कहाँ अटैच होगा, इस रिंग के थर्ड कार्बन पे। तो यहाँ से आपका दूसरा न्यूक्लियोटाइड मॉलिक्यूल अटैच होना स्टार्ट होगा। तो यहाँ पर आपका रहेगा फॉस्फोरिक ग्रुप, यहाँ पे फिफ्थ कार्बन, ये आपका शुगर मॉलिक्यूल। थोड़ा डायग्राम ऊपर नीचे हो जाए तो एडजस्ट कर लेना, ठीक है। वन टू थ्री फोर और ये फिफ्थ कार्बन, ठीक है। ये देखो ऐसे रहता है, यहाँ पे ऐसा फिफ्थ कार्बन और ये फॉस्फेट इसके साथ, और यहाँ पे आपका प्रेजेंट रहेगा नाइट्रोजन बेस दूसरा। समझो यहाँ पर ए प्रेजेंट है तो यहाँ पर प्रेजेंट होगा सी, ठीक है। अब ऐसे ही और एक चेन बना लो, मतलब ऐसे ही कंटिन्यू न्यूक्लियोटाइड्स की चेन बनती जाएगी। यहाँ पर अब वापिस जो न्यू न्यूक्लियोटाइड मॉलिक्यूल होता है वो हमेशा ऊपर वाले थर्ड कार्बन से अटैच होता है, मतलब बॉन्ड किसके बीच में बन रहा है, देखो ये जो बॉन्ड बन रहा है ना, देखो मैं दूसरे कलर से बताती हूँ, ये वाला जो बॉन्ड बन रहा है ना, ये वाला बॉन्ड, इसको हम बोलते हैं फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड। क्या बोलते हैं इसको हम? फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड, क्योंकि एक शुगर मॉलिक्यूल दूसरे शुगर मॉलिक्यूल से इस बॉन्ड से जुड़ रहा है और ये बॉन्ड बहुत इंपॉर्टेंट है। This is phosphodiester bond. अब समझो थर्ड न्यूक्लियोटाइड मॉलिक्यूल यहाँ पे जुड़ना चाहता है, तो थर्ड न्यूक्लियोटाइड मॉलिक्यूल कैसे आएगा? थर्ड कार्बन से आपका फॉस्फेट जुड़ेगा और ये फॉस्फेट फिफ्थ कार्बन से जुड़ा हुआ है, ये आपका पेंटोज शुगर बना लेते हैं इधर पे। ये फर्स्ट कार्बन, सेकंड कार्बन, इधर ऑक्सीजन, ये थर्ड कार्बन, ये फोर्थ कार्बन और ये फिफ्थ कार्बन, ठीक है, ये फिफ्थ कार्बन है। फिफ्थ कार्बन से आपका फॉस्फेट ग्रुप जुड़ा हुआ है, ठीक है। तो और ये यहाँ पे नाइट्रोजन बेस, समझो अभी यहाँ पे वापस से है आपका ए या जी या जो भी है, समझो यहाँ पे है जी, ठीक है, ओके, यहाँ पे टी लिख देती हूँ। हम्म, तो ऐसे मल्टीपल न्यूक्लियोटाइड्स आ जाएंगे, ये एक न्यूक्लियोटाइड, ये दूसरा न्यूक्लियोटाइड, ये तीसरा न्यूक्लियोटाइड। यहाँ पर वापस कौन सा बॉन्ड आ गया, ये जो बॉन्ड है थर्ड कार्बन और फॉस्फेट ग्रुप के बीच में जो बॉन्ड है उस बॉन्ड को हम क्या बोलते हैं, फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड। क्या बोलते हैं उसको हम, फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड। तो ऐसा आपका एक डीएनए स्ट्रैंड बनता है, ऐसा आपका क्या बनता है, एक डीएनए स्ट्रैंड बनता है। और ठीक इसी तरीके से, ठीक इसी तरीके से आपका दूसरा डीएनए स्ट्रैंड बनता है, लेकिन दूसरे डीएनए स्ट्रैंड का स्ट्रक्चर उल्टा होता है। मतलब उसका स्ट्रक्चर कैसा होगा, वेट, यहां पर होगा आपका वन टू, ओके। तो ये था एक डीएनए का स्ट्रैंड और ये है दूसरे डीएनए स्ट्रैंड का स्ट्रक्चर, ये मैंने बनाया है। देखो यहाँ पर उल्टा हो गया है, यहाँ पर आपका फिफ्थ कार्बन लेफ्ट साइड में था, यहाँ पर फिफ्थ कार्बन आपका राइट साइड में आया। देखो कार्बन को कैसे काउंट करना है, one two three four five. Fifth carbon से आपका फॉस्फोरिक ग्रुप अटैच्ड है, यहाँ पर भी one two three four five, fifth carbon से आपका फॉस्फेट ग्रुप अटैच्ड है। इस बॉन्ड को हम बोलेंगे फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड। इस बॉन्ड को हम क्या बोलेंगे, फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड। क्यों बोलेंगे हम इसको फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड? क्योंकि ये दो न्यूक्लियोटाइड मॉलिक्यूल्स के बीच में है, दो न्यूक्लियोटाइड मॉलिक्यूल्स जुड़ेंगे तभी डीएनए का स्ट्रैंड बनेगा। ऐसे कंटिन्यू नीचे जितने न्यूक्लियोटाइड मॉलिक्यूल्स जुड़ते जाएंगे आपको ऐसे दो स्ट्रैंड देखने को मिलेंगे। थोड़ा डार्क कलर से बना देती हूँ, आपको ऐसे दो स्ट्रैंड देखने को मिलेंगे और इन दो स्ट्रैंड्स को हेलिकेज एंजाइम और गायरेज एंजाइम की मदद से, हेलिकेज नहीं हेलिकल गायरेज एंजाइम की मदद से इन दोनों स्ट्रैंड्स को हम ट्विस्ट कर देंगे, ठीक है। तो देखो ये आपका एक स्ट्रैंड है, ये आपका दूसरा स्ट्रैंड है। अब ये हो गया आपके डीएनए के दो स्ट्रैंड्स का स्ट्रक्चर। अब सबसे पहले हम बात करते हैं एंटी पैरेलल वर्ड के बारे में। हमने जो थियोरी में पढ़ा दैट डीएनए स्ट्रैंड्स, वॉटसन और क्रिक ने हमको जो डीएनए Replication बताया, वो डीएनए Replication उन्होंने कौन से दो प्रिंसिपल के बेसिस पर बताया? एक प्रिंसिपल था एंटी पैरेलल नेचर और दूसरा प्रिंसिपल था कॉम्प्लीमेंट्री नेचर, कॉम्प्लीमेंट्री पेयरिंग। तो एंटी पैरेलल मतलब क्या होता है और कॉम्प्लीमेंट्री मतलब क्या होता है? देखो एंटी पैरेलल मतलब क्या होता है, यहाँ पर ध्यान से देखना, ये डीएनए का जो फर्स्ट स्ट्रैंड है, जो फर्स्ट न्यूक्लियोटाइड का स्ट्रक्चर है, उस फर्स्ट न्यूक्लियोटाइड के स्ट्रक्चर में हमेशा हमेशा क्या होगा, आप जितने भी न्यूक्लियोटाइड्स ऐड कर लो मिडल में, जो फर्स्ट न्यूक्लियोटाइड रहेगा उसका जो फिफ्थ कार्बन वाला पोजीशन है जहां पर फॉस्फेट ग्रुप अटैच्ड है, ये एंड हमेशा फ्री रहेगा। ये एंड हमेशा क्या रहेगा, फ्री रहेगा। मतलब यहाँ पर कार्बन के साथ फॉस्फेट ग्रुप अटैच्ड रहेगा और ये फ्री एंड रहेगा, इसके ऊपर दूसरा मॉलिक्यूल अटैच्ड नहीं होगा। ये आपका डीएनए स्ट्रैंड का एक साइड का स्ट्रक्चर है। और ये नीचे की तरफ आप जितने मॉलिक्यूल्स ऐड कर लोगे, हमेशा नीचे वाला जो न्यूक्लियोटाइड रहेगा, जो सबसे लास्ट वाला न्यूक्लियोटाइड रहेगा, उसका third end, third carbon free रहेगा। मतलब यहाँ पर इसके साथ कुछ अटैच्ड नहीं है और यहाँ पर फॉस्फेट ग्रुप के साथ कुछ कुछ अटैच्ड नहीं है। तो ये जो फाइव डैश वाला एंड है, फिफ्थ वाला कार्बन है जिसके साथ फॉस्फेट अटैच्ड है, वो फ्री है। और यहाँ पर देखो, इसको दूसरे मार्कर से लिखती हूँ, ये जो फिफ्थ कार्बन वाला पोजीशन है वो फ्री है और यहाँ पर ये जो थर्ड कार्बन वाला पोजीशन है ये फ्री है। तो इस डीएनए का डायरेक्शन हो गया five dash to three dash. इस डीएनए का डायरेक्शन क्या हो गया, five dash to three dash. और वही इसका अपोजिट देखो, यहाँ पर देखो थर्ड वाला एंड फ्री है, यहाँ पर आपका थ्री डैश वाला एंड फ्री है और नीचे की तरफ आप जितने भी मॉलिक्यूल्स ऐड कर दोगे, आपका फिफ्थ वाला जो कार्बन मॉलिक्यूल है उसके साथ फॉस्फोरस मॉलिक्यूल अटैच होकर हवा में लटक रहा है, इसके साथ दूसरा न्यूक्लियोटाइड अटैच नहीं है। समझो आपने इधर दूसरा न्यूक्लियोटाइड अटैच कर भी दिया, आपने थाउजेंड न्यूक्लियोटाइड्स अटैच कर दिए, बट जो सबसे लास्ट न्यूक्लियोटाइड होगा उसका फॉस्फेट ग्रुप हमेशा हवा में लटकेगा ही लटकेगा। तो जो मॉलिक्यूल हवा में लटकते रहता है वो फिफ्थ कार्बन से अटैच्ड है, तो ये हो जाता है फाइव डैश एंड। तो देखो इस डीएनए स्ट्रैंड का डायरेक्शन क्या है, ऊपर फाइव डैश है, नीचे थ्री डैश है। और इस डीएनए स्ट्रैंड का डायरेक्शन क्या है, ऊपर थ्री डैश है और नीचे फाइव डैश है। तो ये इसको हम बोलते हैं anti parallel strands of DNA. इसका डायरेक्शन है five dash to three dash और इसका डायरेक्शन है three dash to five dash. मतलब ये डीएनए स्ट्रैंड ऐसे जा रहा है five dash to three dash और ये डीएनए स्ट्रैंड ऐसे जा रहा है five dash to three dash. तो दोनों अपोजिट डायरेक्शन में जा रहे हैं। इस प्रॉपर्टी को हम बोलते हैं anti parallel nature of DNA strands. अब बात आती है कॉम्प्लीमेंट्री पेयरिंग की। कॉम्प्लीमेंट्री पेयरिंग मतलब क्या होता है? नाइट्रोजनस बेसिस की बात करेंगे हम यहाँ पर। देखो नाइट्रोजनस बेसिस का एक बहुत सिंपल फंडा याद रखो कि एक प्यूरिन हमेशा दूसरे पिरिमिडीन के साथ ही बाउंड करेगा। एक प्यूरिन हमेशा किसके साथ बाइंड करेगा? दूसरे पिरिमिडीन के साथ। See, purine will always bind with pyrimidine, it will always make a bond with pyrimidine. लेकिन कौन सा प्यूरिन कौन से पिरिमिडीन के साथ बाइंड होगा? जो आपका एडिनाइन होता है वो या तो थाइमीन या तो यूरेसिल के साथ बाइंड होता है। क्यों? जो ग्वानिन होता है वो साइटोसाइन के साथ बाइंड होता है। क्यों?
क्योंकि जो एडिनाइन होता है, इस एडिनाइन के पास दो फ्री इलेक्ट्रॉन्स होते हैं और जो आपका थाइमिन और यूरासिल होता है इनके पास भी दो फ्री इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। तो ये दो फ्री इलेक्ट्रॉन्स मिलके दो बॉन्ड बनाते हैं। इसीलिए एडिनाइन और थाइमिन के बीच में, यहाँ पर एडिनाइन है तो यहाँ पर क्या प्रेजेंट होगा, थाइमिन प्रेजेंट होगा, और इनके बीच में कितने, इनके बीच में कितने हाइड्रोजन बॉन्ड्स बनेंगे, दो हाइड्रोजन बॉन्ड्स बनेंगे, क्योंकि इनके पास दो दो लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स है। और ग्वानिन हमेशा साइटोसाइन के साथ क्यों बाइंड होता है, क्योंकि ग्वानिन के पास तीन लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। ग्वानिन के पास कितने इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, तीन, और साइटोसिन के पास कितने इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, तीन। तो ग्वानिन और साइटोसिन के बीच में हमेशा ट्रिपल बॉन्ड बनता है। तो अगर इधर सी है तो इधर पे क्या होगा, जी, और इनके बीच में कितने हाइड्रोजन बॉन्ड्स बनेंगे, तीन हाइड्रोजन बॉन्ड्स बनेंगे। अब आप सोच रहे होगे कि मैम प्यूरिन प्यूरिन क्यों बॉन्ड नहीं बना सकता, तो बच्चा लोग प्यूरिन प्यूरिन डबल रिंग का कंपाउंड है। अगर इधर पे डबल रिंग, मतलब ऐसा इमेजिन करो कि यहाँ पे दो रिंग वाला स्ट्रक्चर है और यहाँ पर एक रिंग वाला स्ट्रक्चर है, तो टू प्लस वन इसका रेशियो हो गया थ्री, और यहाँ पर साइटोसिन पिरिमिडीन है, मतलब सिंगल रिंग, तो यहाँ पर ये एक रिंग का स्ट्रक्चर है और ये दो रिंग का स्ट्रक्चर है, तो इधर पे भी इसका वन प्लस टू रेशियो हो गया थ्री। लेकिन अगर मैं समझो यहाँ पर टी के साथ, अगर मैं यहाँ पर टी के साथ थाइमिन के साथ, मतलब एक पिरिमिडीन के साथ दूसरा पिरिमिडीन बाइंड कर दूं, थाइमिन के साथ अगर मैं साइटोसिन को बाइंड कर दूं तो क्या हो जाएगा, थाइमिन के पास दो इलेक्ट्रॉन्स थे, साइटोसिन के पास तीन इलेक्ट्रॉन्स थे, तो इसके सिर्फ दो बॉन्ड बनेंगे और ये एक इलेक्ट्रॉन हवा में लटकते रहेगा। और दूसरी बात क्या होगी, थाइमिन भी सिंगल रिंग कंपाउंड है, साइटोसिन भी सिंगल रिंग कंपाउंड है, तो इसके वजह से टोटल रिंग्स दो ही बनेंगी। तो यहाँ पर तीन रिंग है, यहाँ पर तीन रिंग है, लेकिन यहाँ दो रिंग है, जिसके वजह से ये वाला पार्ट, ये जो बॉन्ड होगा ये वीक हो जाएगा और डीएनए यहाँ से आसानी से टूट सकता है। तो इक्वल रेशियो मेंटेन करके रखने के लिए, मतलब थ्री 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 ऐसे थ्री थ्री का रिंग, रिंग स्ट्रक्चर्स जो होते हैं, प्यूरिन का रिंग स्ट्रक्चर डबल रिंग है, पिरिमिडीन का सिंगल रिंग कंपोनेंट है, तो बॉन्ड्स के बीच में बैलेंस बना के रखने के लिए प्यूरिन हमेशा पिरिमिडीन के साथ ही बाइंड करता है। ओके, तो अगर यहाँ टी है तो टी के साथ कौन बाइंड करेगा, ए बाइंड करेगा। टी के साथ कौन बाइंड करेगा, ए बाइंड करेगा। तो टी के पास दो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, ए के पास दो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, जिसकी वजह से इनके बीच में भी क्या बनते हैं, डबल बॉन्ड्स बनते हैं। और ये टी जो है ये सिंगल रिंग कंपाउंड है, ए जो है ये डबल रिंग कंपाउंड है। तो यहाँ पर टोटल वापस कितने रिंग्स हो गए, थ्री थ्री थ्री। तो इस चीज को हम बोलते हैं कॉम्प्लीमेंट्री पेयरिंग। कॉम्प्लीमेंट्री पेयरिंग मतलब क्या होती है, purine will always bind with pyrimidine, मतलब ए की बॉन्डिंग हमेशा टी या यू के साथ होगी। अब आप सोच रहे होगे कि मैम थाइमिन और यूरासिल में क्या डिफरेंस है।
थाइमीन जो कंपोनेंट है थोड़ा सा हेवी कंपोनेंट है और उसी के जैसा सेम दिखने वाला स्ट्रक्चर यूरेसिल का है, लेकिन यूरेसिल का मॉलिक्यूलर वेट थोड़ा सा लो है, थोड़ा सा कम है। तो जब भी थाइमीन का वेट हमारा डीएनए नहीं उठा पाता है तो वो थाइमीन की जगह यूरेसिल ले लेता है। समझ में आई बात? दोनों के फंक्शन में कुछ डिफरेंस नहीं है, दोनों के स्ट्रक्चर में कुछ डिफरेंस नहीं है, बस दोनों का मॉलिक्यूलर वेट में डिफरेंस है। तो अगर थाइमीन हैवी है तो हम यूरेसिल यूज करते हैं, बाकी सब कुछ सेम है। तो आपका जो ए है वो हमेशा या तो टी या तो यू के साथ बाइंड करेगा और आपका जो सी है वो हमेशा जी के साथ बाइंड करेगा। Cytosine will always bind with G. और सी और जी के बीच में तीन बॉन्ड्स होंगे क्योंकि उनके पास तीन लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स है। ए और टी के बीच में दो बॉन्ड्स होंगे क्योंकि इनके पास दो लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स है। तो आपको ये डीएनए का बेसिक स्ट्रक्चर समझ में आया है? पक्का कंफर्म समझू मैं, क्योंकि अब इसके बाद मैं आपको डीएनए Replication का एक्चुअल प्रोसेस बताने वाली हूँ। तो आज के वीडियो में हमने क्या-क्या देखा? हमने डीएनए Replication का इंट्रोडक्शन देखा, हमने डीएनए के दो फंक्शंस देखे, हेटेरोकैटालिटिक फंक्शंस और ऑटोकैटालिटिक फंक्शंस, और हमने डीएनए का बेसिक स्ट्रक्चर रिवाइज किया है। डीएनए डबल स्ट्रैंडेड स्ट्रक्चर होता है जो हेलिकल फॉर्म में होता है। आपको ऐसा सिंगल दो स्ट्रैंड्स मिलेंगे, इसको आप हेलिकल फॉर्म में बनाते हो गायरेज एंजाइम की मदद से, डीएनए गायरेज या जिसका दूसरा नाम है टोपोआइसोमरेज, ये हम पढ़ेंगे आगे। तो ऐसे दो एंटी पैरेलल स्ट्रक्चर होता है। एंटी पैरेलल स्ट्रैंड मतलब एक तरफ फाइव डैश एंड है तो इसके अपोजिट वाले स्ट्रैंड में थ्री डैश एंड प्रेजेंट होगा। मैंने बहुत अच्छे से समझाने की कोशिश की है, वीडियो को दो से तीन बार देखो, आपको सारा कॉन्सेप्ट अच्छे से समझ में आ जाएगा। वीडियो अगर अच्छी लगी है तो लाइक बटन पे जरूर क्लिक करना, अपने फ्रेंड्स के साथ जरूर शेयर करना और प्लीज इसको दो से तीन बार देखना, क्योंकि ये कॉन्सेप्ट अगर समझ गया तो डीएनए Replication, ट्रांसक्रिप्शन, ट्रांसलेशन यूं समझेगा। तो आज का वीडियो अच्छे से पढ़ो, अच्छे से सब कुछ देखो और आगे वाली चैनल के लिए बने, आगे वाली वीडियो के लिए बने रहो हमारे चैनल के साथ, फ्रेंड्स के साथ शेयर कर दो, पढ़ते रहो। Thank you, stay tuned, see you soon.